आँखें बंद करेंगे और एक गहरी सांस लेंगे। Breathe in, breathe out, breathe in, breathe out. अब हम हमारे सर के ऊपर से डिवाइन की लाइट सर, आँखों, गले, छाती, पेट, पैर से होती हुई ज़मीन पे जा रही है। वहाँ से रिफ्लेक्ट होकर ये लाइट हमारे हार्ट सेंटर पे आ रही है। वहाँ से इसने पूरे रूम को कवर कर लिया है, पूरे शहर को कवर कर लिया है, अब पूरे ब्रह्मांड को कवर कर लिया है। अब हम यूनिवर्सल कॉन्शियसनेस से जुड़ चुके हैं। अब हम ये इमेजिन करेंगे कि हम अपने पसंद के किसी भी पूजा स्थल के सामने खड़े हैं। मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा। अगर आप बिलीव नहीं करते, अगर आप वाइट लाइट में बिलीव करते हैं तो आप अपने आप को कहीं भी इमेजिन कर सकते हैं। तो ये जो भी स्थल है, इसके सामने से कुछ सड़क रास्ते निकल रहे हैं चारों तरफ से, और ये जो रास्ते बने हुए हैं ये सारे क्रिस्टल से बने हुए हैं। तो इस पूजा स्थल के सामने जो दो रास्ते हैं उनमें से एक पर आप खड़े हैं और सामने पैरेलल में जो रास्ता है उसमें आपके twin flame खड़े हैं। अब आप धीरे धीरे चलना शुरू करते हैं और आपके ट्विन भी चलना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं इस हीलिंग का चार्ज डिवाइन को देती हूँ। जितनी डिवाइन चाहेंगे उतनी हीलिंग होगी। सारे एंसेस्टर्स, एंजल्स, असेंडेंट मास्टर्स, सबको थैंक यू सो मच आने के लिए। अब हम चलेंगे और पैर रखेंगे रेड क्रिस्टल्स के ऊपर। हम जैसे जैसे कदम रखेंगे रेड क्रिस्टल्स पे, हमारा रूट चक्रा हील होने लगता है। नेगेटिविटी सारी निकल के हमारी और हमारे ट्विन की नीचे उस क्रिस्टल के अंदर जा रही है। हम चल रहे हैं और फील कर रहे हैं कि कैसे हमारे सारे इश्यूज हील हो रहे हैं और हम लाइट हो रहे हैं।
अब हम चलेंगे सेकंड ऑरेंज क्रिस्टल्स के ऊपर। ये है सेक्रल। जैसे जैसे हम कदम बढ़ाएँगे, हमारी सारी नेगेटिविटी, सेक्रल की सारी नेगेटिविटी इन क्रिस्टल में डिज़ोल्व होती जाएगी। हम और हमारे ट्विन। अब हम येलो क्रिस्टल की तरफ चलेंगे, सोलर प्लेक्सस वाले। जैसे जैसे हमारे कदम बढ़ेंगे, सारी नेगेटिविटी सोलर प्लेक्सस की निकल के क्रिस्टल्स में डिज़ोल्व हो जाएगी। अब हम आगे चलेंगे ग्रीन क्रिस्टल्स, हार्ट चक्रा। हमारे कदम बढ़ेंगे, हमारे और हमारे ट्विन के, और सारी हार्ट की नेगेटिविटी, सारा डिप्रेशन, थॉट्स, टेंशन जो भी है सब निकल करके चली जाएगी क्रिस्टल्स में। फिर हम चलेंगे ब्लू क्रिस्टल की तरफ। ये है थ्रोट चक्रा। सारी अनकही बातें, अगर कुछ एंगर, कुछ भी फ्रस्ट्रेशन है, सारा ब्लू क्रिस्टल्स में चला जाएगा। आगे चलेंगे तो इंडिगो कलर के क्रिस्टल्स होंगे। हमारी थर्ड आई क्लीन हो रही है, विजन्स, बिलीफ्स क्लियर हो रहे हैं। और आगे चलेंगे हम और ट्विन तो पहुंचेंगे वायलेट कलर के क्रिस्टल्स के ऊपर। बस हम अब उस प्लेस के जस्ट पास पहुंच गए हैं। हमारा क्राउन क्लियर होगा। अब हम सीढ़ियों से अंदर जाएंगे दोनों एक दूसरे की तरफ, एक दूसरे के सामने खड़े हो जाएंगे, एक दूसरे को देखेंगे। एक दूसरे को सबसे पहले हग करेंगे। अब आप अपने twin flame को उनकी थर्ड आई पे किस करेंगे। अब आपके twin flame आपको थर्ड आई पे किस करेंगे।
अब दोनों एक दूसरे से जो चाहे बात कर सकते हैं। अगर आपको कुछ चीज़ें उनसे शेयर करनी है, शेयर कर सकते हैं। उनसे कुछ गाइडेंस मांगनी है तो गाइडेंस मांग सकते हैं। अगर उनको कुछ गाइडेंस देनी है, अगर आप कुछ कहना चाहते हैं, आप अपने स्पिरिट गाइड से अभी पूछ सकते हैं, एंसेस्टर से पूछ सकते हैं, असेंडेड मास्टर से पूछ सकते हैं। अगर कुछ गाइडेंस आ रही है डिवाइन की तरफ से तो आप उनको टेलीपैथिकली अभी कम्युनिकेट कर सकते हैं। अगर कुछ सामने आया है तो मैं अभी twin flame light team को बोलूँगी, अगर कोई नेगेटिविटी या कर्मा ऐसा रिलीज़ हुआ है जो अभी क्लियर हो सकता है तो प्लीज़ उसे clear and clear and transmute कर दीजिए on all time, space, dimensions and realities मेरे और मेरे ट्विन के लिए। बस अब हम अपने ट्विन को बोलेंगे कि ओनली लव is real, सिर्फ प्यार सच्चा है, बाकी सब थ्री डी है, बाकी सब कुछ थ्री डी बिलीव्स हैं, सिर्फ अनकंडीशनल लव सच्चा है। अब हमारा समय आ गया है हमारे twin flame से विदा लेने का। हम अपनी आँखों को बंद करेंगे। सबसे पहले मैं डिवाइन को बोलूँगी thank you, thank you, thank you so much. आप आए असेंडेंट मास्टर्स को, एंजल्स को, एंसेस्टर्स को। अब धीरे धीरे कॉन्शियसनेस में आना शुरू करेंगे। हाथों और पैरों को हिलाएंगे। तीन, दो, एक।